दैनिक roorkee, मैं हूं दीपक अरोड़ा और आज हमारे साथ हैं मारवाड़ कन्या पाठशाला लाल कुर्ती के आम सभा के सदस्य। आज उनसे हम जानेंगे कि वह क्या कहना चाहते हैं प्रबंध को लेकर, वहाँ के जो प्रबंधक है उनको लेकर। हम बात करेंगे सबसे पहले गौरी शंकर जी से, जो कि सदस्य हैं आम सभा के। किस लिए आज आपने प्रेस को बुलाया, क्या कहना चाहते हैं हमारे चैनल के माध्यम से आपने?
दीपक जी, पहले आपका धन्यवाद। मैं मारवाड़ कन्या पाठशाला का पूर्व प्रबंधक भी रहा हूँ। तो एक साधारण सभा होती है हमारे यहाँ जिसमें उनतालीस सदस्य हैं, बाकी एक प्रबंध समिति होती है। विद्यालय जो है वो प्रशासन योजना के अंतर्गत चलता है। हमारी प्रबंध समिति का कार्यकाल फरवरी में समाप्त हो रहा है, जिसमें कि नियम जो प्रशासन योजना का नियम है, नियम नौ, उसमें जो मतदाता सूची है साधारण सभा की बैठक में रखी जाएगी और छः माह पूर्व रखी जानी चाहिए, अनुमोदन के लिए भेजी जाएगी अपर निदेशक को। हमारी बार बार मांग करने पर भी तब केवल दो महीने शेष रह गए हैं। प्रबंधक द्वारा तानाशाही रवैया अपनाते हुए ना तो वो लिस्ट भेज रहे हैं। दो बार हमने उनको लिखित में प्रत्यावेदन दिया, मुख्य शिक्षा अधिकारी को प्रेषित किया, लेकिन और पर्सनल वार्ता भी करी उनसे, मुख्य शिक्षा अधिकारी चतुर्वेदी से, परंतु फिर भी कोई संज्ञान इस मामले में नहीं लिया जा रहा है। चुनाव को टालने की कोशिश की जा रही है। अपना तानाशाही रवैया अपनाते हुए उन्होंने ये कार्य नहीं करने का फैसला किया।
गौरी शंकर जी, कौन है वह जो उनका नाम बताइए पहले तो आप, जो प्रबंधक हैं।
वर्तमान प्रबंधक श्री रामअवतार अग्रवाल जी हैं और इसी संदर्भ में हमने एक ज्ञापन भी दिया है जो मेरे पास है। हमने मुख्य शिक्षा अधिकारी
तो क्या वो चुनाव नहीं करवाना चाह रहे हैं या मतलब आप लोगों ने लिख के भी दिया है प्रशासन को और मतलब इनको जो शिक्षा अधिकारियों को?
देखिए, जो मंशा उनकी जाहिर होती है, अगर छः महीने पहले वो सूची नहीं भेज रहे हैं, जबकि नियम ये है कि छः महीने पहले सूची भेजनी चाहिए। पिछला जो चुनाव हुआ था उन्होंने सिर्फ मात्र दो दिन पहले ही सूची का अनुमोदन कराया साठ गांठ में करके विभाग से, और जिसका हम सब लोगों ने उस चुनाव का बहिष्कार किया, जिसमें उसमें चुनाव नहीं हो सके। उस समय चुनाव के जो ऑब्जर्वर थे उन्होंने भी इस बात का विरोध किया था कि भी ये चुनाव गलत हो रहे हैं, परंतु फिर भी मैं नहीं समझता कि क्या साठगांठ विभाग से हुई है, उन्होंने उसको अनुमोदन करा लिया था।
चलिए, हमारे साथ दूसरे सदस्य भी है। सर, क्या साठ गांठ रही होगी उनकी जो विभाग द्वारा से सर ने बताया जिस तरह से कि चुनाव नहीं हो पाए?
साठ गांठ क्या जी तानाशाही रवैया है और क्या है। अब आज तक एक भी जनरल मीटिंग नहीं हो पाई।
अच्छा,
प्रशासन के अनुसार जो है साल में मीटिंग होनी चाहिए।
कि एक साल में कितनी बार जनरल मीटिंग होती है सर?
जनरल मीटिंग तो अगर हो जाए हर महीने हो जाए तो अच्छी बात है, लेकिन उन्होंने तो नौ साल में एक भी नहीं कराई अभी तक,
अच्छा, वैसे नौ साल हो गए उनको बने हुए। अच्छा, तो जो इनका प्रबंधक जो रहते हैं, इनका जो कार्यकाल रहता है कितना रहता है सर?
एक भी जनरल मीटिंग नहीं हो पाई। तीन साल का रहता है जी।
तो नौ बार मतलब तीन नौ साल कैसे रह गए इनको?
पिछली बार हमने बहिष्कार कर दिया था ना, उस वजह से वो एक्सटेंड हो गया था फिर तीन साल और।
अच्छा, तीन साल और हो गया, और तीन साल पहले भी रहे हैं, यानी कि टोटल नौ साल हो गए।
हाँ, तब से ही नौ साल हो गए टोटल।
अच्छा सर, आप क्या कहना चाहेंगे?
ऐसा है कि साहब उनका जो अपने उन्होंने अपना रखा है तानाशाही अपना रखी है और कोई किसी की बात सुनने को तैयार नहीं थे। बार बार उन्हें बुलाया जाता है मीटिंग में, वो मीटिंग में नहीं आते हैं। और मीटिंग में नहीं आने के कारण क्या है कि उनका मंशा क्या है ये उन्हें पता है।
अच्छा सर ने जिस तरह से बताया कि कुछ जो वहाँ पर लोग भी रखे जा रहे हैं मतलब वैकेंसीज वगैरह आई थी उसको लेकर आप क्या कहेंगे?
हाँ उसमें यह है कि साहब वो अपने हिसाब से रख रहा है, किसी से डिमांड कर रहा है कितने पैसे, किसी से डिमांड कितने पैसे कर रहा है।
अच्छा।
इसी वजह से वो मतलब चुनाव का भाई वो नहीं करने दे रहा और समाज को कोई वो नहीं करने दे रहा है।
सर कितने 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 लोग रखे जा रहे हैं? क्या है पूरा मामला आप बताइए।
देखिए दीपक जी, इसमें क्या होता है कि जो प्राइमरी विभाग में दस पदों के लिए संबंध में नियुक्ति है, जबकि छात्र संख्या के आधार पर पद सर्जित किए जाते हैं। हमारी छात्र संख्या 2020-21 में 235 थी। नियमानुसार सात पद स्वीकृत होने चाहिए थे। साठ गार्ड करके इन्होंने दस पद स्वीकृत करा ली विभाग से और उसके बाद दस पे उन्होंने विज्ञापन लिया। जो विज्ञापन दिया दिया जाता है वो मुख्य शिक्षा अधिकारी के अनुमोदन के बाद दिया जाता है। लेकिन उसमें सबसे बड़ा ड्रॉबैक ये है कि साक्षात्कार की तिथि से पहले एक प्रबंध समिति की बैठक होती है। प्रबंध समिति के अध्यक्ष तथा प्रबंध समिति के अन्य सदस्यों की जानकारी में ये सब बातें होनी चाहिए, परंतु बिना प्रबंध समिति के अध्यक्ष के बिना आप चाहे तो अध्यक्ष महोदय से इस बारे में संदर्भ ले लें और प्रबंध समिति के किसी सदस्य को मालूम नहीं है कि साक्षात्कार तेईस या चौबीस तारीख को हो रहा है।
जो इंटरव्यू हो रहा है जो तेरह तारीख को आपने बताया तेईस चौबीस को यानी कि तेईस से चौबीस दिसंबर को होना है तो उसके लिए क्या जो अध्यक्ष चेयरमैन है समिति के उनको भी जानकारी नहीं है?
तेईस या चौबीस हमको जानकारी नहीं है और मीटिंग में सभापति तय होता है कि इंटरव्यू में कौन बैठेगा, तो उसके बारे में भी अभी तक कोई मीटिंग नहीं की गई है।
अच्छा।
और प्रबंध समिति का जो एजेंडा है तीन दिन पहले वो जाना चाहिए।
अच्छा।
ऐसा कोई वो कार्रवाई नहीं करते क्योंकि अपने मनमाने तरीके से अपने आप ही प्रबंध समिति के हेड बने हुए हैं। प्रबंध समिति के संज्ञान में कोई बात नहीं है। हमने इस संबंध में चतुर्वेदी साहब से बात करी, परसों भी बात करी। हमारा ये मानना था कि प्रबंधक के खिलाफ दो जांच लंबित हैं, एक में राम मिलन जी जाँच अधिकारी बनाए हुए हैं और एक, एक, एक एडी साहब की तरफ से ब्रजपाल सिंह राठौर बनाए गए हैं। दोनों जांच विभाग की ढुलमुल रवैये से पेंडिंग है। हमारा चतुर्वेदी साहब से
शिक्षा विभाग इस जाँच में कुछ ढुलमुल रवैया अपना रहा है क्या?
जांच बिल्कुल वो नहीं कर रहे हैं, बिल्कुल उन्होंने जांच पे बिल्कुल बैन लगा रखा है एक तरीके से। कहते हैं भाई ऐसा के विद्यालय की जांच हम करने को कोई तैयार नहीं होता, चतुर्वेदी साहब का कहना है।
अच्छा आप कैसे आरोप लगा देंगे शिक्षा विभाग जिस तरह से जाँच नहीं कर रहा उस इस, के, किस तरह से लगता है आपको?
आप देखिए, मेरे पास भी उनका लेटर आया था राम मिलन जी का एक कि भाई ये जांच आप अपने साक्ष्य प्रस्तुत कीजिए। प्रबंधक को भी कहा, प्रबंधक को शायद उन्होंने बुलाया नहीं बुलाया। और हमारा चतुर्वेदी साहब से ये कहना है जब तक ये दोनों जाँच क्लियर नहीं हो जाती, जब तक आप ये जो नियुक्तियाँ हैं दस, इस पर आप रोक लगाएं और आगे तारीख रखें उसकी साक्षात्कार की। हमें इस बात से नहीं है कि वो कि भाई पदों पर नियुक्ति हो रही है, लेकिन नियुक्ति में एक तो पद सात पदों पर होनी चाहिए, दूसरी साक्षात्कार तिथि जब तय होगी या तो उसकी बैठक हो प्रबंध समिति की, और साथ में सबसे बड़ी ये जो जांच आपके खिलाफ आरोप
तो सात पदों पे आप नियुक्ति की बात कर रहे हो सात पदों पे कैसे कर सकते हैं? क्या बच्चों का संख्या के हिसाब रहता है कुछ?
हाँ, संख्या के हिसाब से रहता है। 235 सदस्य हैं प्राइमरी विभाग में दो हज़ार बीस इक्कीस में जब जिस समय इसका विज्ञापन दिया गया था तो पैंतीस पे एक छात्र एक अध्यापक होता है इसमें, तो सात अध्यापक मेरे हिसाब से होने चाहिए।
तो शिक्षा विभाग ने इसकी जाँच करी कोई?
शिक्षा विभाग ने जब हमने परसों ज्ञापन दिया इस संदर्भ में तो उन्होंने अपने कर्मचारी को बुलाया कि भाई इसे देखो, ये तो बड़ा गंभीर मामला है, ये तो सरकार को आर्थिक चूना लग रहा है, इसमें तो सरकार का नुकसान नुकसान हो रहा है।
यानी कि तीन वैकेंसी अगर निकाली भी गई है पहले जो निकाली गई वो तो तरीके से निकाली नहीं गई एक तरह को बिना अनुमोदन दिया गया है।
तरीके से निकाली, जो संख्या संख्या के आधार पर नहीं निकाली गई। और सबसे बड़ी बात यह है कि जो शिक्षा विभाग है,
यानी कि आम सभा के जो सदस्य हैं आप लोगों के संज्ञान में तो है ही नहीं, जो समिति ने तो बोर्ड बैठक करी नहीं करी, लेकिन आप लोगों के संज्ञान में नहीं है।
हाँ हमारे संज्ञा में तो होने का मतलब नहीं, साधारण सभा की बैठक नहीं लाई, नौ साल हो गए, तीन माह में एक बैठक साधारण सभा की ज़रूरी है और वर्ष में एक पहली बैठक जो होती है सेशन स्टार्ट होने से पहले बजट रखा जाता है, बजट पास किया जाता है, वो भी कोई मीटिंग नहीं करी उन्होंने। और तीन महीने में एक मीटिंग तो कंपलसरी है कि साधारण सभा की एक बैठक होनी ही होनी ही।
अच्छा, कभी आप लोग मिले उनसे जाकर, जो प्रबंधक समिति के यहाँ पर जो मैनेजर है उनसे कभी आप मिले?
वो मिलने का मौका ही नहीं देते हम लोगों को, अपने दूर रहते हैं ताकि हमसे ये दूर रहें और हमारे पास ना आए मिलने के लिए।
अच्छा, आप भी सदस्य हैं आम सभा के?
सदस्य हैं, मैं इतना पुराना बुज़ुर्ग आदमी हूँ, सीनियर सिटीजन, लेकिन वो हमारी बात भी नहीं सुनते और हमको जब बुलाने के बाद भी वो हम लोगों के पास नहीं आ पाते।
अच्छा। अच्छा, कब, कब, कब क्या क्या मतलब आप उनसे इसके मिले हैं तो क्या कहते हैं वो?
नहीं, वो मिले ही नहीं अभी तक। कभी हम बुलाते भी हैं ना तभी बात नहीं करते हैं।
अच्छा
उनका ऐसा रवैया है तानाशाही, जैसे कि हम लोग उसके गुलाम बने हुए हैं, और वो हमारे साथ ऐसा बदतमीजी वाला व्यवहार करते हैं जैसे हम आपको जानते ही नहीं हैं।
अच्छा अच्छा, तो मतलब आप कभी इस चीज़ को लेकर कभी आपने सर उच्च अधिकारियों को अवगत कराया चीज़ से कि जिस तरह से ये करते हैं?
उच्च अधिकारी को तो संज्ञान देने के लिए हमारे गौरी शंकर जी है ही।
अच्छा,
हाँ इनकी नॉलेज में पूरा है।
मैं मैंने मैंने कम से कम दो साल हो गए लगातार अपर निदेशक निदेशक, डायरेक्टर जनरल, सचिव महोदय को, और
तो अब आपका क्या स्टेप रहेगा अगर जो अगर क्या निर्णय रहेगा अगर इस तरह से अगर आपकी बातें नहीं मांगे जाए?
नहीं मानी जाएगी तो हम एक तो सचिव के पास जाएंगे, सचिव के पास नहीं जाएंगे तो हम विरोध करेंगे। हमें उच्च न्यायालय की शरण लेनी पड़ी तो वहाँ भी हम शरण लेंगे, क्योंकि जब अगर मान लीजिए हमें कोई कोई अगर मान लीजिए हमें न्याय नहीं मिल रहा है तो न्याय संगत के आधार पर हम उच्च न्यायालय जाएंगे। और प्रबंध प्रबंधक के खिलाफ जो आरोप हमने लगाए हैं, हम लिखित में आरोप लगाए मैं हमारे साहब बिल्कुल धांधली हो रही है।
तो यानी कि साफ साफ धांधली हो रही है यहाँ पर। क्यों सर?
बिल्कुल धांधली हो रही है, बिल्कुल।
खुले आम धांधली हो जी।
धांधली है।
मारवाड़ सभा के जो सदस्य हैं उन्होंने जो वहाँ के प्रबंधक हैं राम कुमार अग्रवाल, राम अवतार अग्रवाल के ऊपर साफ तौर पर उन्होंने धांधली का आरोप लगाया।
राम अवतार।
उन्होंने कहा वह बात नहीं सुनते हैं और बिना प्रबंध समिति को और बिना यहाँ के जो साधारण सभा के सदस्यों को संज्ञान में लिए वो अपनी मन मर्जी सारे कार्य कर रहे हैं, जिसको बिल्कुल बर्दाश्त नहीं किया जाएगा।
साधारण सभा को बिना अवगत कराए।
यदि उनकी मांगें नहीं पूरी होती तो इसके लिए वो कोर्ट का या फिर शासन का दरवाजा खटकाएंगे।